की तरफ, जो हमें बताएगी कि आज का मुद्दा है क्या। तो पहले देखिए ये रिपोर्ट, उसके बाद फिर डिबेट।
आखिर कांग्रेस को कहां से मिल रहा है ये विश्वास? मध्यप्रदेश कांग्रेस के पास आखिर क्या फीडबैक है जो वो प्रदेश ही नहीं देश में भी बड़ी जीत का दावा कर रही है? क्या आने वाले मंगलवार को होगा कांग्रेस का मंगल? उसका दावा तो कुछ ऐसा ही है। सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर कांग्रेस ने बीजेपी गठबंधन को 196 सीट मिलने की बात कही है। पोस्ट के अंत में कांग्रेस ने पंच लाइन देते हुए लिखा है, 4 तारीख आ रही है, नई सरकार ला रही है। नतीजों से पहले कांग्रेस का ये कॉन्फिडेंस फिलहाल सातवें आसमान पर है। कांग्रेस प्रवक्ता अब्बास हफीज ने कहा कि इस बार बीजेपी को जश्न मनाने का मौका नहीं मिलेगा। इससे पहले अवनीश बुंदेला सरकार बनाने के दावे पर 1 क्विंटल लड्डुओं का ऑर्डर दे चुके हैं।
काश भाजपा ने जनता के भी कुछ काम किए होते, जनता के घरों में जश्न मने होते, तो शायद बीजेपी को जश्न मनाने का एक मौका मिलता। इस बार भाजपा को जश्न मनाने का नहीं बल्कि चिंतन मंथन का वक्त दिया जाएगा। कांग्रेस पार्टी का हर एक कार्यकर्ता ऊर्जा से भरा हुआ है, तैयारियां हैं भोपाल आने की लोगों की। कई सारे इतने उत्साहित कार्यकर्ता हमारे जिन्होंने टिकट कराए हुए हैं, साधनों के, अपने ट्रेनों के, बसों के, सब के सब पीसीसी कार्यालय पे पहुंचेंगे। पूरे प्रदेश का नहीं तो देश का विषय है।
देखिए, लड्डुओं की व्यवस्था की है मैंने और आप देखें मध्य प्रदेश में हम 12 से 15 सीटें जीत कर आ रहे हैं और कांग्रेस ऐतिहासिक जीत दर्ज करने जा रही है। और केंद्रीय स्तर पर मैं कहूँगा कि 10 साल बाद कांग्रेस सत्ता में वापसी कर रही है। बूंदी के 1 क्विंटल लड्डू की व्यवस्था की है मैंने, हम लोगों ने। और जब भी कोई शुभ कार्य होता है तो आपने देखा होगा कि लड्डू एक हमेशा एक शुभ माने जाते हैं, प्रसाद भी चढ़ाया जाता है। तो लड्डू बांटे जाएंगे क्योंकि वो एक शुभांक है, तो लड्डुओं का प्रसाद चढ़ाया जाएगा एवं सब में मिठाई वितरित की जाएगी।
कांग्रेस के दावों को बीजेपी मुंगेरी लाल के हसीन सपने बता रही है। बीजेपी का कहना है कि विधानसभा चुनाव और 2019 के लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस बीजेपी की विदाई का सपना देख रही थी।
तुम्हारे पांव के नीचे जमीन नहीं है, कमाल ये है फिर भी यकीन नहीं है। तो कांग्रेस का हाल लगभग इन पंक्तियों जैसा हो गया है। जो कांग्रेस डबल डिजिट तक सीमित होकर रह जाएगी, जिस कांग्रेस को इस देश के हर वर्ग ने, हर क्षेत्र ने अस्वीकार कर दिया, आज वो इस तरह का हास्यास्पद सर्वे डाल रही है। ये सिर्फ मन को बहलाने का 4 तारीख तक का प्रयास है और उसके बाद ईवीएम और चुनाव आयोग पर ठीकरा फोड़ने की साजिश, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं।
कांग्रेस ने एक्स पर देश में बड़ी जीत का दावा किया तो उसके नेता भोपाल का टिकट बुक कराने लगे, लेकिन थोड़ा सा पीछे जाएं तो 2023 के विधानसभा चुनाव के नतीजों से पहले 2 दिसंबर को अब्बास हफीज ने पीसीसी के बाहर पोस्टर लगवाए थे, जनता का फिर देने साथ आ रहे हैं कमलनाथ। लेकिन पोस्टर की बात हकीकत की धरातल पर बहुत दूर रह गई और कांग्रेस का सपना कांच की तरह गिरकर छन्न से टूट गया। अब 24 के नतीजों की घड़ी करीब है। क्या कांग्रेस का दावा हकीकत में तब्दील होगा या कांग्रेस की तैयारी पर उसका आत्मविश्वास फिर भारी पड़ेगा?
नमस्कार, आज का मुद्दा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है कांग्रेस की तैयारी, आत्मविश्वास भारी। जी हां, आत्मविश्वास बड़ी कारगर चीज है। यकीनी तौर पर आप भी देख रहे हैं कि मैं बहुत बूढ़ा आदमी तो नहीं हूं, आप कह सकते हैं मैच्योर हूं, थोड़ी डेंटिंग पेंटिंग की तरफ भी आप इशारा कर सकते हैं, लेकिन बूढ़ा आदमी अभी नहीं हूं। बूढ़ा होने में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत डिग्निटी से बूढ़े होंगे और आप भी देखेंगे माशाअल्लाह। लेकिन मैंने अपने करीब करीब ढाई दशक के पत्रकारिता के कार्यकाल में, पत्रकार एक पत्रकार के तौर पर अपने टेन्योर में मैंने इस तरह की घोषणाएं बहुत कम सुनी। पहले हम देखते थे 10-15 साल पहले हम पूछते थे जीत हार को लेकर, तो पहला किसी भी पार्टी का राजनेता वो ये कहता था मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं जो ये बता दूं कि कितनी सीटें आएंगी। हाँ, हम कंफर्टेबल सीट्स जीतेंगे, हम आरामदायक बहुमत लाकर अपनी सरकार बनाएंगे। लेकिन अब नारा 400 पार का भी है और उधर 300 पार का भी है, लड्डू आ रहे हैं और अब तो तैयारी चल रही है और जीत कर हम दिखा देंगे। दोनों पक्षों की तरफ से ये जो दावे हैं, ये दरअसल जनता तो उधर बैठी जो है वो तो मुस्कुराती है दोनों दावों पर, क्योंकि उसे तो मालूम है कि उसने क्या किया है। लेकिन ये पार्टियां अपने ऊपर इतना प्रेशर ले लेती हैं इसकी वजह से कि चुनाव के नतीजे आने के बाद जो जीत गया है उससे भी सवाल तो पूछा जाता है, आपने इतनी सीटें कही थी, कितनी आई, और जो नहीं बहुमत ला पाता है उससे तो फिर पूछा ही जाता है, भाई साहब बड़े बड़े दावे थे भैया, क्या क्यों इतना प्रेशर लेना अपने ऊपर। सीधी सी विनम्रता की एक बात है कि कंफर्टेबल मेजॉरिटी आए। खैर हम कौन होते हैं, है एंकर महोदय होश में आइए, अपना काम करिए, सलाह देने लायक कोई आपका नहीं है कि आपका मयार इतना ऊंचा है कि आप सलाह देंगे। ठीक है, मैं आता हूं बंसल न्यूज़ के सुलगते सवालों की तरफ। पहला सवाल जो हमारा है उसे देख लीजिए, क्या कांग्रेस का जीत का विश्वास हकीकत के धरातल पर फलीभूत होगा, यानी नतीजे देगा, रिजल्ट देगा? दूसरा, क्या कांग्रेस का जीत का दावा बीजेपी के खिलाफ माइंड गेम है? और तीसरा, 24 में जीत के दावे का हर्ष कहीं 23 के चुनाव की तरह तो नहीं होगा? यह ऐसा यक्ष प्रश्न है कि जिससे कोई भी इस आईने में कोई भी झांकना नहीं चाहेगा अगर हम बात करें कांग्रेस की। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिलिए। हमारे साथ हैं Manoj Saini, executive editor political affairs, बहुत स्वागत है मनोज। हमारे साथ हैं मिलन भार्गव जी, युवा नेता प्रवक्ता बीजेपी के, आपका बहुत स्वागत है। और अब्बास हफीज़ साहब हैं, अरसे बाद मुलाकात हुई है, नफीस ज़ुबान और सलीके दार तहजीब के हामी हैं वो, बहुत उनका भी इस्तकबाल करता हूँ।
बहुत धन्यवाद।
मनोज, मैं ही कह दूं कि मैं दुनिया का श्रेष्ठ एंकर हूं और सबसे बढ़िया एंकरिंग करता हूं, थोड़ी मिमिक्री भी डाल देता हूं बीच में। हमसे बढ़िया एंकर कौनो नहीं होगा, ऐसा बोल दूं तो सबसे ज़्यादा प्रेशर आप पर होगा, आप पर होगा, आप पर होगा या मुझ पर होगा? जी जी, तो इसी इसी सवाल को जी
आप पर होगा। और जी और बिल्कुल, और मुझे लगता है ये प्रेशर कांग्रेस के ऊपर भी होगा। लेकिन शरद जी, अंतिम दौर का मतदान होना है अब, सातवें चरण का जिसको कहा जाए, कुल मिलाकर छप्पन सीटों पर होना है। और दोनों दलों की तरफ से जो मुझे लगता है एक प्रयास ये किया गया कि जनता के बीच में साइकोलॉजी जिसे कहा जाता है कि अपने तरीके से एक मैसेज देने का प्रयास है कि नहीं सत्ता में तो हम आ रहे हैं, वो कह रहे हैं हम 400 पार, ये कह रहे हैं हम 300 के लगभग पहुंचने वाले हैं, तो इसका असर कितना होता है। लेकिन ये चार तारीख को बहुत स्पष्ट हो जाएगा और मुझे लगता है कि एक तारीख को शाम होते होते शायद जब हम आप और हम बात कर रहे होंगे तो फिर वो दूसरे आंकड़े हम दिखा रहे होंगे कि आखिर कौन आगे कौन पीछे, लेकिन उसके बाद चार को बहुत। पर यह जरूर है कि ये पहली दफ़ा, जैसा आपने भी कहा कि दो दशक के बाद ये तमाम तरह की चीज़ें दिखाई दी, इसके पीछे भी वजह है। दस साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है केंद्र में, और मोदी या अमित शाह या भारतीय जनता पार्टी ने जो चार सौ पार का नारा दिया, और राहुल गांधी को भी आप सुन रहे हैं इस समय तो फटाफट ठकाठक बहुत सारी चीज़ें सुनाई दे रही, तो मुझे लगता है एक अलग तरह का सोशल मीडिया का दौर है और यही प्रयास किया गया। क्योंकि जब 2023 की तरफ हम जाते हैं, जिसकी तस्वीर भी अब्बास जी हमारे साथ ही बैठे वो भी दिखा रहे थे, ऐसे कई पोस्टर बैनर लग गए थे और ये कहा गया था कि सरकार हमारी बन रही। सरकार बनाना जनता का काम है, थोड़ा सा रुक जाइए, सब कुछ समझ आ जाएगा। पर ये मानकर चलिए कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस एक फाइट देने में तो कामयाब रही, मैं इतना कह सकता हूँ कुछ सीटों पर, और इसीलिए मध्य प्रदेश का चुनाव बहुत दिलचस्प है। दो दर्जन एक दर्जन की बात तो नहीं, पर कुछ सीटों पर जरूर कांग्रेस ये कहती नजर आएगी कि हाँ हमने ठीक परफॉर्मेंस दिखाया।
बिल्कुल बिल्कुल जी। वो जो गुलजार साहब का गीत है कि प्यार को प्यार ही रहने दो, इसे रिश्तों का इल्ज़ाम ना दो, तो चुनाव को चुनाव ही रहने दीजिए ना। ये माना हमने कि आपके लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये सरकार बनती है इससे, लेकिन इसके अलावा भी एक ज़िंदगी है साहब, इसके अलावा भी एक सुबह और शाम है, परिवार है, आपका अपना स्वास्थ्य है, अपना जीवन। इतना प्रेशर वाले ले लीजिएगा तो क्या कीजिएगा सर। मिलन जी आपकी तरफ आ रहा हूँ, इतना दबाव, इतना दबाव कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, देख लीजिएगा जोर कितना बाजुए कातिल में है, खटाखट फटाफट ठनाठन डनाडन। सर ऐसा चुनाव हमने तो नहीं देखा, आपने भी अब अब युवा हैं, हमसे तो काफ़ी छोटे हैं आप, लेकिन इस तरह का चुनाव कितना प्रेशर क्रिएट करता है दर्शकों पर भी और खुद पॉलिटिकल पार्टीज पर।
देखिए शरद जी, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता प्रेशर में नहीं प्लेजर में रहता है। बहुत प्रसन्नचित होकर जनता के बीच काम करने का प्रयास भी करता है, क्योंकि हमारे यहाँ प्रशिक्षण दिया जाता है। हम प्रेशर पॉलिटिक्स नहीं करते हैं, हम जवाबदेही की राजनीति करते हैं। चिंतन मनन के साथ हमारा नेतृत्व हमको प्रशिक्षित भी करता है। और आप देखिए परिणाम सार्थक है। आज 10 वर्ष की एक सफल सरकार को लेकर हम तीसरे कार्यक्रम में आगे जा रहे हैं और ये रोड मैप तैयार हो गया 25 वर्ष का, जो आने वाले 25 वर्ष हैं जो भारत को विकसित राष्ट्र की तरफ बढ़ाएंगे, उसमें 125 दिन का रोड मैप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तय कर लिया है, जिसमें 25 दिन महत्वपूर्ण है युवाओं के लिए। जिन मुद्दों की बात करते हैं उन मुद्दों से इतर जाकर हम लोग विजन को लेकर चल रहे हैं। उस विजन में धरातल पर राजनीति है, परिणाम है, उन परिणाम के आधार पर बहुमत है। उस बहुमत के आधार पर एक निश्चिंतता, एक प्रसन्नता है कि हम सरकार में वापसी कर रहे हैं और पूरी ताकत के साथ आखिरी चरण में भी हमारे सारा नेतृत्व जो है वो पूरी ताकत झोंके हुए है। हमारा आज मध्य प्रदेश में चरण पूरे हो गए, लेकिन मध्य प्रदेश के तमाम हमारा नेता नेतृत्व जो है वो अन्य राज्यों में प्रचार प्रसार कर रहा है। और वहीं देखिए आप कांग्रेस का नेतृत्व कहां है। मध्य प्रदेश का नेतृत्व आज भी घर बैठा हुआ है। जब चरण थे मध्य प्रदेश के तब भी घर बैठा था, लेकिन हाँ लड्डू जरूर बनना जब विधानसभा चुनाव में बने थे, पोस्टर भी लगे थे खंभों पर।
जी
ये अति आत्मविश्वास ही इनको ले डूबा है, क्योंकि लंबे वर्षों तक सत्ता में रहने के बाद आज विपक्ष की राजनीति आज भी नहीं कर पा रहे हैं और ये विश्वास नहीं कर पा रहे हैं कि हम हार रहे हैं।
जी
हताशा की दिशा में जिस प्रकार से ये अतिशयोक्ति हो, ये चेहरे गायब हो जाएंगे, ये खंभों पे पोस्टर लगाने वाले भी और लड्डू खिलाने वाले भी। अच्छा विश्वास होना चाहिए, लेकिन आत्मविश्वास अति कभी नुकसानदेही भी हो जाती है और मजाक के पात्र भी बन जाते हैं।
लेकिन रहने दीजिए, क्योंकि आपका वजूद पक्ष और विपक्ष दोनों एक दूसरे के अस्तित्व से बहुत गहरे जुड़े हैं। आपने भी बहुत लंबा समय विपक्ष में गुजारा है और इतने ताकतवर किया है आपने, पक्ष की कमजोरियों को देखा, जनता के बीच गए। तो पक्ष और विपक्ष लोकतंत्र की जो गाड़ी है उसके दो अहम पहिए हैं और यही देश के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आप खूब लड़िए, खूब झगड़िए, लेकिन दोनों की सेहतमंदी की दुआ हम ज़रूर करते हैं कि आप दोनों खूब टनाटन सेहतमंद रहें। जैसा शोले में जगदीप साहब कहते थे ना कि सेहतें मेहतें तो बहुत टनाटन हो रही हैं। अब्बास हफीज साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। कैलाश जोशी साहब को मध्य प्रदेश की राजनीति का संत कहा जाता है। मैंने उनका इंटरव्यू किया, हमने बंसल न्यूज़ ने, हमने उनसे पूछा कि आपके समय चुनाव में क्या होता था? वो कहते साइकिल से जाते थे, हम तो जनसंघ के कार्यकर्ता थे, चना लाई रख लेते थे, निकल जाते थे। और बोले कांग्रेस का कार्यकर्ता मिल जाता था, उसके पास जीप भी होती थी। तो बोले हम मिलते थे, एक दूसरे को देखते थे और बस इसका ध्यान रखते थे कि विजयी भाव का आशीर्वाद ना दे। शुभकामनाएं, शुभकामनाएं जी, बहुत धन्यवाद। बोले कई बार चूंकि हम बड़े होते थे उम्र में तो कांग्रेस का कार्यकर्ता पैर भी, कांग्रेस का प्रत्याशी जो हमसे चुनाव लड़ रहा था पैर भी छू लेता था। अब तो ये सही है कि पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, ये तो मैं नहीं उम्मीद कर रहा कि ऐसा कुछ होगा, लेकिन इतना भी प्रेशर कि लड्डू ले आएंगे, हम्म? हम हम ये करने की तैयारी कर रहे हैं, 330 आ जाएंगी, क्या उधर 400 से प्रेरित होकर आपने भी 350 टांग दिया?
देखिए, कार्यकर्ताओं का फीडबैक है और नेताओं का उत्साह है।
हम्म, हम्म,
व्यक्तिगत तौर पे तैयारी की जा सकती है और व्यक्तिगत कोई अगर व्यक्ति तैयारी करता है तो उसमें कोई गलत बात भी नहीं है। वो पार्टी के प्रति जो आने वाले परिणामों को उत्साहित है, उनके पास फीडबैक्स हैं और जिस तरह से हमने धरातल पे देखा है, हमारे पास इतने अच्छे फीडबैक्स रहे हैं, हमारे कार्यकर्ता से हों, मीडिया के साथियों से हों, तमाम लोगों से हों, तो ये तो हर तरफ होता है। आज बीजेपी की तरफ से भी दावा किया गया है कि बुलाया जा रहा है, जश्न की तैयारी की जा रही है। दोनों पार्टीज अपने दावे करते हैं। आज सबसे बड़ा मुद्दे पे चुनाव हुआ है और उस मुद्दों पे चुनाव क्या था, किन मुद्दों पे हम रहे, ये बहुत बड़ा हमारा जीत का जो हमने सपना देखा है उसको करीब ले जाता हुआ हमें दिखाता है। जनता ने मुद्दों पे चुनाव लड़ा शरद जी, जनता ने सवाल पूछे। इन्होंने कहा मिलन जी ने कि विचलित हो जाना विपक्ष में रह के, अरे विपक्ष में रह के विचलित कौन होता है? जो भी शब्द इन्होंने चयन किया था, विचलित तो बीजेपी होती है। 2018 विपक्ष में रहा, 15 महीने नहीं रह पाए, उसके बाद तोड़फोड़ शुरू कर दी। ऐसे ही दूसरे राज्यों के अंदर अगर देखा जाए तो कहाँ इन्होंने कोशिश नहीं की है विपक्ष से सत्ता पक्ष में आने के लिए चुनाव से पहले ही। कहीं सफल हुए, कहीं पार्टीज तोड़ दी, कहीं पार्टीज में दरार डाल दी, दो दो पार्टीज एक राज्य में अपनी एक दूसरी पार्टी बना के बैठ गए उसको साथ में लेकर। तो ये विपक्ष में रह के विचलित होने का काम बीजेपी करती है। कांग्रेस ने तो 70 साल सत्ता देखी है और बार बार बाहर भी हुए हैं, वापस भी आए हैं। मैं आपकी बात पे यही आऊँगा कि देखिए, बड़े बड़े दावे जो होते हैं वो चुनाव चलते चुनाव में भी होते हैं, जैसे 400 पार हुआ हो या विपक्ष मुक्त भारत भी एक नारा दे दिया गया एक समय पर।
जी
लेकिन आज जो जनता के में माहौल देखा, सबने देखा, जैसे मनोज जी ने भी कहा कि एक फाइट देने में हम सफल हुए, फाइट के आगे की चीज़ हम देखते हैं। जनता ने जिन सीट्स पे बीजेपी को कई बार आशीर्वाद दिया था निरंतर, बीजेपी की उस उस सीट के पसीने छूट गए। और आखिरी बात, भाषा का स्तर जो गिरा वो इस चुनाव में हमने प्रधानमंत्री स्तर तक के ऊपर देखा कि वो स्तर प्रधानमंत्री की भाषा का नहीं होता था। मैं बहुत अच्छे शब्दों में उसको कहूँगा तो वो एक चिंतन जो था, चेहरे के ऊपर चिंता साफ दिख रही थी बीजेपी आलाकमान के नेताओं के ऊपर।
जी, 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 हम्म,
और प्रदेश में क्या हाल हो गया बीजेपी का राजनीति प्राथमिकता पर रखने से, जिसको मंत्री ने कल कहा कि सांप बिच्छू आ गए हैं मां नर्मदा के आसपास खनन करने के लिए।
जी जी, बोलिए मिलन जी, बोलिए मिलन।
शरद जी, एक बहुत आसान एक आरोप विपक्ष लगाता है हमेशा कि तोड़फोड़ की सरकारें आप बना रहे हैं। अब आप देख रहे हैं एक का आंकड़ा पार करने के बाद भी कई सदस्य आपके अभी भी आ रहे हैं। अब कौन सा सरकार बनाने का विषय? देखिए, आपकी विचारधारा का पतन है। आप जिस विचार को लेकर चल रहे हैं, कांग्रेस पार्टी हश्र वो हो रहा है कि आप आखिरी समय समय में गुजार रहे हैं। और दूसरे प्रधानमंत्री की शब्दावली के लिए आप बात कर रहे हैं, ये वो कौन सी शब्दावली है आपके जीतू पटवारी जी की जो दलित महिलाओं में चाशनी खोजते हैं? ये कौन से डर है जो आप एटम बम का डर दिखा के भारत को डराते हैं, आंखें दिखा रहे हैं?
कैलाश जी ने कहा था मदन जी कि हमने हेमा मालिनी को नचवा दिया, ये कैलाश जी ने कहा, ये सही था।
आंखों का डर मतलब आप पहले टंच माल और बच्चा पैदा करने की मशीन से आगे निकलने की प्रतिस्पर्धा आपकी हो रही है।
कैलाश जी ने कहा हमने हेमा मालिनी को नचवा दिया, आपकी सांसद हैं, इस देश की महिला है, अरे छोड़ दे कैसे, हेमा मालिनी को नचवा दिया, हेमा मालिनी को नचवा दिया, ये कैलाश जी कह रहे हैं आपकी पार्टी के प्रति समर्पित महिला तक को आपने ये कहा, आप उसको नहीं देखेंगे।
ये शब्दावली छोड़िए अब्बास भाई, ये कौन सी चाशनी आप खोज रहे हैं साहब? आइटम टंच माल, चिकने गाल, आप क्या क्या नहीं कहना चाह रहे हैं? आपकी हताशा ही तो है ये, निराशा ही तो है आपकी। आप महिलाओं को क्या दिखाना चाह
चलिए चलिए,
खेद
रहे हैं? अपनी राष्ट्रीय
मुद्दे मुद्दे
प्रकट किया जीतू
प्रवक्ता को नहीं बचा पा
मुद्दे पर आ
पटवारी जी ने,
रहे हैं, आपकी
जाते हैं,
लेकिन आप तो अपनी सांसद,
राष्ट्रीय प्रवक्ता रोकर जा रही हैं।
मुद्दे पर लौट आते हैं,
आप तो अपनी
दुर्भाग्य
मुद्दे
सांसद के बारे में सुन रहे हैं, सांसद
है, दुर्भाग्य है।
मुद्दे मुद्दे पर लौट आते हैं,
के बारे में सुन रहे हैं, हेमा मालिनी जी को, हेमा मालिनी जी के
मतलब मंडियों में भाव लगवा रहे हैं महिलाओं महिलाओं के, शर्म
मुद्दे मुद्दे पर लौट
बारे में अपशब्द
आनी
आते हैं,
कहने वाले
चाहिए। और
मुद्दे
आज ये
आप शब्दावली की बात कर रहे हैं
पर आते हैं। मनोज जी,
मदन भाई
साहब।
मनोज जी, मैं आ, आपकी तरफ आता हूं।
सिलेक्टिव आउटरीच से काम नहीं चलेगा।
मनोज जी, गीता कहती है कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन। आप कर्म करिए। अफसरनामा हमारा एक, आप जानते ही हैं, एक बड़ा अच्छा कार्यक्रम है। उसमें मैंने एक बार एक ऐसे युवा से बात की जो चौथे अटेम्प्ट में अखिल भारतीय सेवा में सक्सेसफुल हुआ। तो उसने यही कहा कि मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स निकल गए और वो पहले या दूसरे अटेम्प्ट में निकल गए, मैं रह गया। बीजेपी का सफ़र जनसंघ से शुरू होता है, 1980 में बीजेपी में तब्दील होता है और सफलता उसको मिलती है जाकर 1999 में सरकार बनाने में। 77 का एक अपवाद छोड़ दीजिए। इतना धैर्य, इतना संतुलन रखकर वो आगे बढ़ी है। कांग्रेस की बात करें तो 2014 में केंद्र में वो सत्ता से बाहर हुई है, कुल जमा 10 साल आप कह लीजिए कांग्रेस को हुआ। दोनों ही पार्टियों का जिस तरह एक बीजेपी का लंबा धैर्य का समय रहा है, कांग्रेस को भी एक लंबा धैर्य रखते हुए, और फल की चिंता आपको हमेशा फल की आसक्ति कमजोर करती है।
बिल्कुल, रामायण में भी कहा गया है कर्म प्रधान विश्व करी राखा, जो जस करें सो तस फल चाखा। लेकिन शरद जी, बहुत तेजी से महत्वाकांक्षाएं बढ़ी है, मैं इसको ऐसा भी कह सकता हूँ। और जो भी राजनेता, किसी राजनेता को लेकर नहीं कहेंगे, पर बड़ी तेजी से महत्वाकांक्षाएं बढ़ी है और सत्ता से दूर रहना, चाहे वो कांग्रेस की बात हो या भारतीय जनता पार्टी पहले विपक्ष में थी, लेकिन जब विपक्ष से बाहर हुई तो हमने देखा 2020 में स्थितियां तो बदली, तो हम कह सकते हैं कि महत्वाकांक्षा तो वहाँ भी थी। लेकिन इसीलिए ये सब तमाम तरह की चीज़ें आ जाती कि दोनों दल अपने अपने दावे करने लगते हैं चुनाव से पहले कि हम 400 पार लाएंगे, वो कह रहे हैं हम 300 पार लाएंगे। कार्यकर्ताओं के बीच में ऊर्जा भरने के लिए बहुत अच्छी बात है। आप कार्यकर्ता से तो यही कहेंगे कि हम 400 जीत रहे हैं, हम 300 जीत रहे हैं, जब तो वो काम करेगा। यदि ये कहेंगे कि हम हार जाएंगे, हमारी स्थितियां बिगड़ जाएंगी, तो मुझे लगता है वो। लेकिन ये ज़रूर है कि इस बार का चुनाव जो है बहुत अलग है शरद जी। मुझे लगता है किसी की बात पर, चाहे वो सर्वे के आने वाले दिनों में दिखाई देंगे या बाकी चीज़ें, तो चार तारीख को ही बहुत स्पष्ट होगा कि किसके पोस्टर लगेंगे, किसके बैनर लगेंगे और कौन ये कह पाएगा कि हमारी बात सच निकली।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अलग इस मायने में भी है मनोज कि हमने प्रधानमंत्री को लेकर कभी ऐसी टीका टिप्पणी नहीं सुनी, और जिस तरह की टीका टिप्पणी सत्ताधारी दल की तरफ से भी विपक्ष को लेकर हुई, वो भी बड़ी अलग तरह की रही। और ये बताता है कि इससे क्या होता है कि दोनों तरफ की सेनाएं और उनके सेनापति जब इस भाव से युद्ध में हो जाते हैं तो उनके समर्थकों के बीच भी एक युद्ध छिड़ जाता है। और अब इस युद्ध का मैदान सोशल मीडिया ज़बरदस्त है, जहां लोग एकदम बिल्कुल एक जोश के साथ डटे रहते हैं कि हमारा हीरो हमारा नायक। तो ये परिस्थितियां बहुत चुनौतीपूर्ण स्थितियों की तरफ इशारा करती हैं। आखिर चुनाव चुनाव है, चुनाव के बाद राहुल गांधी जी का भी वही ऑब्जेक्टिव है, मोदी जी का भी वही ऑब्जेक्टिव है। कोई देश को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। ये चुनाव की एक लड़ाई है। आ, मिल, आ, मिलन जी, खैर ये दार्शनिक बातें हैं और कस्में वादे प्यार वफा सब बातें हैं, बातों का क्या, वो एक अलग बात है। चुनाव का धर्म यही कहता है पूरी ताकत से चुनाव लड़ो और अपने लक्ष्य को प्राप्त करो। फिर भी आप जिस संस्कार से और जिस पार्टी से आते हैं वहाँ संस्कार की बहुत बात होती है। आपको भी एक युवा के नाते लगता होगा कि कई बार जिस तरह के प्रधानमंत्री जैसे पद को लेकर टीका टिप्पणी, उस पर जो आसीन व्यक्ति है उसको लेकर टिप्पणी, निजता को लेकर अब बड़ी टिप्पणियां हैं, वहाँ क्यों जा रहे हैं ध्यान करने, तो यहाँ ये कैसे खड़े हैं, तो कोई कह रहा है कि साहब शहजादे हैं आप, और ये लखनऊ के शहजादे और दिल्ली के शहजादे। जी
देखिए शरद जी, बड़ा ही देखिए वैचारिक लड़ाई है, चुनाव तो आए हैं, हो जाएंगे, फिर पांच वर्ष बाद फिर आएंगे। बात इस बात की कि आपके विचार किस तरफ हैं, जनता के हित के हैं या जनता के विरोध में, देश हित में है या देश विरोध में। वैचारिक लड़ाई आज इस तरफ हो गई है कि आप चुनाव जीतने के लिए आप दुश्मन देशों से मदद मांग रहे हैं और किस प्रकार का माहौल है ये देखिए आप। अब ध्यान लगाने पर भी राजनीति हो रही है। पहले आप सनातन को एड्स से तुलना कर देते हैं, ठीक है भाई, आपसे अपेक्षा भी नहीं की जा सकती, आप ध्यान को समझते होंगे, लेकिन ध्यान से भी घबराहट साहब ज्यादा कवरेज मिलेगा। अरे भाई जो करता है उसी को तो कवरेज मीडिया देगी। अब आपके नेता तो गुप्त यात्राओं पे चले जाते हैं, अब चुनाव हो जाने दीजिए, फिर राहुल जी कहीं गुप्त यात्रा पे विदेश चले जाएंगे, पूरी कांग्रेस और पूरे देश को मालूम नहीं रहेगा राहुल जी कहां हो। लेकिन तीन सौ पैंसठ दिन नरेंद्र मोदी जी कहां हैं और पिछले बीस वर्षों की सार्वजनिक राजनीति में अब आप देखिए नरेंद्र मोदी जी का एक एक दिन जनता को मालूम है, पार्टी को मालूम है, लेकिन आप, आप उस पर भी इल्जाम लगा रहे हैं कि साहब ये प्रचार प्रसार है, उल्लंघन है। अरे तकनीकी बात करिए, कौन सा उल्लंघन है? ध्यान लगाना इस देश में कहां से उल्लंघन हो गया? ठीक है साहब, इटली संस्कृति को आप ले जाते हैं, भारतीय संस्कृति को मानने वालों के लिए मंदिर का भी विरोध करेंगे आप, राम का नाम लेने वालों का भी विरोध करेंगे आप। राम मंदिर बन जाएगा तो हॉस्पिटल और चिकित्सालय दिखा लेंगे, लेकिन राम मंदिर का नाम नहीं लेंगे।
आपके नेताओं को तकलीफ क्या है यदि हम भारतीय संस्कृति को मानने वाले हैं और उसके ध्वजवाहक हैं?
चलिए मैं जवाब लेता हूँ।
यदि आप अपनी संस्कृति बढ़ाइए, हम अपनी संस्कृति बढ़ा रहे हैं, ध्यान पे आपत्ति क्यों?
ध्यान राहुल गांधी भी करते हैं अब्बास हफीज साहब, और ध्यान की अलग अलग तरह की विधियां हैं जी।
मेरा ये मे, मेरी मेरी मैं मैं यही इसी पे आना चाह रहा था शरद जी कि जब जब राहुल गांधी जी जब राहुल गांधी जी बद्रीनाथ के दर्शन करने जाते हैं तो वो राजनीति हो जाता है बीजेपी के लिए, मजाक बनाना हो जाता है बीजेपी के लिए, बीजेपी के लिए वो दिखावा हो जाता है कि मंदिर मंदिर नहीं।
मतलब कोई सहज ध्यान करता है, कोई विपश्यना करता है जी, तो आप उसी का उसी का प्रतिकार कर रहे हैं ये जी।
जो इन्होंने कहा मिलन जी ने, मैं उसी पे जवाब देता हूँ, किसी को कोई आपत्ति नहीं है।
जी।
किसी व्यक्ति ने अगर कहा तो आपत्ति उनकी यह है कि जो प्रचार होता है फिर उसका, एक तरफ बनारस में वोट डल रहा है काशी में और दूसरी तरफ ध्यान का प्रचार हो रहा है बीजेपी के सारे चैनल्स के माध्यम से, जो यूट्यूब चैनल्स हैं वो तमाम हैं, और कहीं ना कहीं कहीं नहीं नहीं मैं मैं कहूँगा कि ईश्वर का ईश्वर का ईश्वर का और मिलन जी का ईश्वर का और मैं, मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया मिलन जी, मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं, मुझे मुझे जब शरद जी ने कहा जब मैंने
तो आप भी लगा लीजिए हफीज भाई, थोड़ा ध्यान लगाइए, विचार करिए कि आखिर हर्ष क्यों है। राहुल जी से थोड़ा कामना करिए कि ध्यान और मेडिटेशन को समझे। नहीं, आपने किया इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं, माफी के साथ हफीज भाई।
चलिए सुन लीजिए, सुन लीजिए अब्बास हफीज साहब जी।
बोला, मैंने आपके बीच में नहीं बोला।
मिलन जी, मिलन जी, आप आप बहुत शालीन छवि के,
मेरे और ईश्वर के बीच का ध्यान मेरा और ईश्वर का है, मिलन जी का और ईश्वर के बीच का ध्यान उनका, इसका प्रचार प्रसार निरंतर किया जाए और एक तरफ वोटिंग चल रही हो, फिर आपने बीच में बोल दिया।
मतलब मीडिया पे सवाल है आपका शरद जी, आप पर सवाल है, आप प्रचार प्रसार मत करिएगा।
मैंने सबसे पहले कहा यूट्यूब, मैंने सबसे पहले कहा बीजेपी के पेजेस, मैंने सबसे पहले कहा यूट्यूब, लेकिन मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं मिलन जी को कुछ घबराहट है जो बार बार वो मुझे हस्तक्षेप करके रोक रहा है।
हम लोग तो सवालों के घेरे में हैं ही साहब जी। जी
तो ये एक दूसरा विषय है। और सबसे बड़ा विषय यह है कि आज जनता का ध्यान कहाँ था जब जनता के लिए आपको काम करना था। बेरोजगारों की सेना खड़ी कर दी आपने, ऐसे व्यापारियों के व्यापार ठप हो गए जो मझोले व्यापारी हैं। देश की इकोनॉमी की आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन कहाँ उसके हाल है। देश की करेंसी का रुपया इतना गिर गया, जब सत्ता मिली थी तब कितना था डॉलर और आज एक्सचेंज रेट आपका कितना है, उसके ऊपर आप कोई चर्चा नहीं करेंगे। जिन मुद्दों पे आप राजनीति करते थे आज उन मुद्दों पे आप नाकाम हो चुके हैं दस साल के बाद। और ये आरोप नहीं लगा रहा हूं क्योंकि आरोप लगाने से आज मुझे कोई राजनीतिक फायदा नहीं मिलेगा, लेकिन ये बात जनता की समझ में आ गई थी और यही आधार है। मैं इस डिबेट के विषय पर आके कहता हूं कि जो कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में ऊर्जा देता है कि आज आप जवाब नहीं दे पाए हैं और जनता ने अपना मन बदला, दस दस साल की तुलना करी और उन दस सालों में कांग्रेस के दस सालों को जनता ने स्वर्णिम पाया और हमको जीत का आश्वासन दिया।
मनोज जी, ऐसा लगता ज़रूर है कि सहिष्णुता जो एक शब्द है, उस शब्द की बहुत ज़रूरत है, टॉलरेंस की बड़ी ज़रूरत है। Social Media में आप देख लीजिए तो ऐसा लगता है लोग भाले और तलवार लिए घूम रहे हैं। अभी आपने देखा ही कि एक माँ को इसलिए इतना ट्रोल किया गया Social Media पर, जिसके हाथ से फीडिंग के समय बच्ची छिटक के गिर गई, उसका बाल भी बांका नहीं हुआ, उसको बचा लिया गया, लेकिन Social Media पर इतनी ट्रोल हुई वो कि उसने सुसाइड कर लिया।
क्योंकि उसके हाथ से बच्ची गिर गई।
एक प्रोफेशनल थी, IT professional थी। Social Media अगर आप देख लें तो शायद आपका मानसिक संतुलन बिगड़ जाए।
पक्ष और विपक्ष में जिस तरह की भाला चुभाने वाली प्रतिक्रियाएं हैं, ये समय इतना बेचैन क्यों है, ये सवाल मैं आपसे नहीं करूंगा। लेकिन मुझे लगता है कि आज भी इस देश में, मैं ये भी नहीं कहूँगा कि हमारा लोकतंत्र कहीं कोई मायूसी की तरफ जा रहा है। मैं आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बहुत ही ऐसे व्यक्तित्व के तौर पर देखता हूँ जिन्हें समझ है कि व्यवहारिकता क्या है, संबंध क्या है, और उधर राहुल गांधी को भी एक ऐसे राजनेता के तौर पर देखता हूँ। लेकिन ये कहीं संवाद का अभाव या सत्ता को लेकर जो होड़ है वो कहीं ये बेचैनी पैदा करके किनारे पर खड़ा कर रही है हम सभी को।
देखिए, सोशल मीडिया की आप बात कर रहे थे, निश्चित रूप से सोशल मीडिया का दौर भी है और मुझे लगता है इस चुनाव में भी उसकी एक अपनी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होगी शरद जी, लेकिन वो किस तरफ होगी। लेकिन दोनों दलों का आत्मविश्वास, आत्मविश्वास रखना अच्छी बात है, अति आत्मविश्वास ठीक नहीं होता है, क्योंकि बात तो विश्वास की हो रही है और जनता जनार्दन ने जिस पर विश्वास कर लिया उसका समझ आ जाएगा कि आखिर किसका आत्मविश्वास था। क्योंकि दोनों हम लास्ट तक देखते रहे कि मुद्दों पर बात हो, मुद्दों पर बात ना वो अपनी बातें बता पाए ना कांग्रेस अपनी बातें बता पाई, और इसीलिए जनता के सामने भी दुविधा है कि आखिर वो किस पर विश्वास करे।
जी चलिए, जी हाँ, जी हाँ, यही यही बड़ा सवाल है।
पर फिर भी मैं यही कहूंगा चलते चलते कि जिस पर विश्वास होगा उसका आत्मविश्वास दिखाई देगा चार तारीख।
बिल्कुल मनोज, बहुत कम वक्त है मेरे पास जी। एक बड़ा खूबसूरत शेर है, गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने, कुछ हमसे कहा होता, कुछ हमसे सुना होता। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। राजनीतिक दलों को अगर जनता से कुछ कहना है तो जनता से ही कहना है। आप एक दूसरे के दुश्मन नहीं हैं, आप तो एक दूसरे के मित्र ही हैं, क्योंकि आप प्रेरित होते हैं। अगर एक ही टीम मैदान में खेलने उतरे, उसी के 11 खिलाड़ियों में हम साढ़े पाँच साढ़े पाँच करके दो हिस्से कर दें, तो फिर क्या आपको लगता है खेल में मजा आएगा? अगर इधर कांग्रेस है तो तभी बीजेपी को मजा है, उधर बीजेपी है तभी इधर कांग्रेस को मजा है। अगर इधर राहुल गांधी ना हो तो इस चुनाव का मतलब ही खराब है, और इधर अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी ना हो तो कांग्रेस के लिए क्या मजा है? क्या आप इसको किसी को समझाने की जरूरत है? कतई नहीं, बहुत अच्छे से समझते हैं और मुझे उम्मीद है कि आने वाला वक्त और बेहतर इस 4 जून के बाद जो हमें इन नेताओं की बॉडी लैंग्वेज मिलेगी वो उसी विराट तत्व की तरफ हमें जाती हुई दिखेगी जिसके लिए हम कहते हैं कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र क्यों है। आज ये गंभीर बात कहने के लिए मैं उधर नहीं जाऊंगा, मुझे लगता है यही माकूल जगह है, यही मुफीद जगह है, और मुझे लगता है कि ऐसा ज़रूर होगा, क्योंकि मैं मानता हूं कि वो सुबह कभी तो आएगी और 4 जून के बाद वो हमारे सामने खड़ी है। एक बार फिर आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आगे देखिए आज का मुद्दा, और आज का मुद्दा जो है वो है कांग्रेस पर वार, पोस्टर हथियार, सहयोगी ललित के साथ। देखिए।